दोस्तों, नए साल के पहले दिन घर के मुख्य द्वार पर यह गुप्त चीज जरूर रख लेना। यह धन को खींचने वाली चुंबक है। इस चीज को अगर आप घर के मुख्य द्वार पर लगा लेते हैं तो आपका घर पूरे साल भर धन दौलत से भर जाएगा। घर में कोई भी नकारात्मक शक्ति, बुरी शक्ति प्रवेश नहीं कर पाएगी। घर में खुशियां ही खुशियां आएंगी, माँ लक्ष्मी भी दौड़ी चली आएंगी। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण द्वारा बताई गई इस एक वस्तु को नए साल के पहले दिन घर के मुख्य दरवाजे पर रखने से घर में माँ लक्ष्मी जी का वास होता है। पूरे साल घर में धन धान्य के भंडार भरे रहते हैं। बरसों पुरानी गरीबी और दरिद्रता दूर हो जाती है। दोस्तों, इस बार नए साल की शुरुआत दिन सोमवार से हो रही है। सोमवार का दिन भगवान शिव को समर्पित होता है। इस दिन भगवान शिव का पूजन अवश्य ही करें। ऐसा करने से पूरे साल भर आप पर भोलेनाथ का आशीर्वाद बना रहेगा। साथ ही इस दिन स्वास्थ्य सिद्धि योग के साथ ही माँ लक्ष्मी को समर्पित गज केसरी योग और गज लक्ष्मी योग भी बन रहे हैं। यह योग धन में बरकत के लिए और धन लाभ के लिए बहुत ही खास माने जाते हैं। ये शुभ योग माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए बहुत ही खास माने जाते हैं। ज्योतिष के अनुसार साल के पहले दिन जिस घर में माँ लक्ष्मी का प्रवेश हो जाता है, उस घर में पूरे साल धन धान्य के भंडार भरे रहते हैं और पूरे साल भर धन की कोई कमी नहीं होती। दोस्तों, शास्त्रों में बताया गया है कि जिस स्थान पर माँ लक्ष्मी जी का वास नहीं होता, वहाँ हमेशा गरीबी और दरिद्रता का वास होता है। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में सुख समृद्धि और शांति बनी रहे, घर में धन धान्य के भंडार भरे रहें, तो आप माँ लक्ष्मी जी को अपने घर अवश्य ही आमंत्रित करें। दोस्तों, माँ लक्ष्मी जी घर के मुख्य द्वार से घर में प्रवेश करती हैं। घर का मुख्य द्वार घर का चेहरा होता है। घर के मुख्य द्वार से हमारे भविष्य पर प्रभाव पड़ता है। घर का मुख्य द्वार किस्मत को चमका भी सकता है और बिगाड़ भी सकता है। घर का मुख्य द्वार बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। शास्त्रों में भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बताया है जिन्हें अगर घर के मुख्य द्वार पर लगा दिया जाए तो इससे घर में सुख समृद्धि बनी रहती है, घर में बरकत होती है और जीवन में खुशहाली आती है। तो आइए दोस्तों, जानते हैं कौन सी ऐसी वस्तु है जिन्हें नए साल के पहले दिन अपने घर के मुख्य द्वार पर लगाने से घर में माँ लक्ष्मी का वास होगा और घर में सुख समृद्धि बनी रहेगी। दोस्तों, सबसे पहली चीज है भगवान श्री गणेश की चित्र या मूर्ति।
भगवान श्री गणेश को विघ्नहर्ता कहा जाता है। भगवान श्री गणेश प्रथम पूज्य भी हैं। भगवान शिव ने स्वयं भगवान श्री गणेश को यह आशीर्वाद दिया था कि जिस भी घर द्वार की रक्षा भगवान श्री गणेश करेंगे, उस घर में कभी भी कोई विपदा नहीं आएगी तथा सभी देवी देवताओं का उस घर परिवार पर आशीर्वाद बना रहेगा। इसलिए नव वर्ष की शुभ शुरुआत करने के लिए, घर में खुशहाली और शुभता लाने के लिए घर के मुख्य दरवाजे पर गणेश जी के चित्र या मूर्ति अवश्य ही लगाएं। परंतु गणेश जी का चित्र बिना नियम और जानकारी के लगाने से मुश्किलें बढ़ जाती हैं, क्योंकि गणेश जी की पीठ में दरिद्रता का वास होता है और पेट की तरफ संपन्नता होती है। इसलिए गणेश जी का चित्र या मूर्ति हमेशा घर के मुख्य द्वार के अंदर लगानी चाहिए। घर के मुख्य द्वार के बाहर भूलकर भी ना लगाएं, क्योंकि अगर आप बाहर लगाएंगे तो उससे गणेश जी की पीठ आपके घर की तरफ हो जाएगी। इससे आपके घर में धन का अभाव होगा और दरिद्रता बढ़ेगी। और घर के मुख्य द्वार के अंदर गणेश जी का चित्र लगाने से बाधाओं का नाश होगा, हर कार्य में सफलता मिलेगी, घर में संपन्नता आएगी और दरिद्रता गरीबी घर से दूर हो जाएगी। और यह भी ध्यान रखें कि गणेश जी की सूंड गणेश जी के बाएं हाथ की तरफ मुड़ी हुई होनी चाहिए। दोस्तों, दूसरी चीज है माँ लक्ष्मी जी के चरण चिन्ह। नववर्ष के पहले दिन घर या ऑफिस या व्यापार स्थल के प्रवेश द्वार पर माँ लक्ष्मी जी के चरण चिन्ह अवश्य ही लगाएं। या तो आप कुमकुम हल्दी से घर के मुख्य द्वार पर माँ लक्ष्मी जी के चरण चिन्ह बना लें या फिर बाजार से खरीद कर पीतल चांदी के चरण चिन्ह लाकर आप अपने घर के मुख्य द्वार पर लगा लें। माँ लक्ष्मी जी के चरण चिन्ह लगाते समय इस बात का विशेष ध्यान रखें कि आपको चरण चिन्ह ऐसे लगाने हैं जैसे माँ लक्ष्मी आपके घर में अंदर प्रवेश कर रही हैं। भूल कर भी घर से बाहर जाते हुए चरण चिन्ह ना तो लगाएं ना ही बनाएं। ऐसा करने से घर में गरीबी और दरिद्रता आती है और अंदर की तरफ आते हुए चरण चिन्ह लगाने से घर में समृद्धि आती है। माँ लक्ष्मी का घर में वास होता है। शास्त्रों में बताया गया है घर के मुख्य द्वार पर देवी लक्ष्मी के लाल या पीले रंग के पैरों के चिन्ह बनाने से सभी देवी देवताओं की शुभ दृष्टि हमारे घर पर सदैव बनी रहती है। अशुभ ग्रहों का बुरा प्रभाव भी कम होता है। इसके अलावा घर पर किसी की बुरी नज़र नहीं लगती।
दोस्तों, आपने देखा होगा कि अधिकतर लोग घर के दरवाजे पर किवाड़ के ऊपर या तो चरण चिन्ह बना देते हैं या फिर चिपका देते हैं। ऐसा भूल कर भी नहीं करना चाहिए। चरण चिन्ह घर में लगाने का मतलब है कि माँ लक्ष्मी आपके घर के अंदर प्रवेश कर रही हैं और कोई भी व्यक्ति या माँ लक्ष्मी घर के अंदर प्रवेश जमीन पर चलकर ही करेंगी। इसीलिए माँ लक्ष्मी जी के चरण चिन्ह जमीन पर बनाएं। घर के मुख्य दरवाजे पर अपने दाएं हाथ राइट हैंड की तरफ आपको चरण चिन्ह बनाने चाहिए और यह भी ध्यान रखना चाहिए कि चरण चिन्ह पर किसी के पैर ना पड़े। नववर्ष के पहले दिन घर के मुख्य द्वार पर माँ लक्ष्मी जी के चरण चिन्ह बनाने से माँ लक्ष्मी जी का घर में वास होता है और पूरे साल घर में धन की कोई कमी नहीं रहती। दोस्तों, तीसरी चीज है घोड़े की नाल। घोड़े की नाल का सीधा संबंध शनि से होता है। आमतौर पर घोड़े की नाल का प्रयोग शनि से संबंधित घर की समस्याओं को दूर करने के लिए किया जाता है। घोड़े की नाल का प्रयोग करते समय भी इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि ऐसी ही घोड़े की नाल आप घर पर लगाएं जो घोड़े के पैर से निकली हुई हो। एकदम नई, बिना इस्तेमाल की हुई नाल का कोई भी प्रभाव नहीं होता। ऐसी नाल को अपने घर पर ना लगाएं। घोड़े की नाल लगाने से पहले नाल को अच्छी तरह से पानी से धोकर साफ कर लें, फिर रात भर सरसों के तेल में डुबोकर रखें और अगले दिन अपने घर के मुख्य द्वार के बाहर यू की तरह इसे लटका दें। इस तरह नए साल के पहले दिन घोड़े की नाल घर के मुख्य द्वार पर लगाने से घर में कलेश नहीं होता, सुख शांति बनी रहती है। घर में रहने वाले किसी भी सदस्य पर शनि का कोई भी दुष्प्रभाव नहीं होता। घर परिवार की खुशियों पर किसी की बुरी नज़र नहीं लगती और नकारात्मक ऊर्जा भी घर से दूर रहती है। दोस्तों, चौथी चीज है स्वास्तिक। स्वास्तिक का शास्त्रों में विशेष महत्व बताया गया है। स्वास्तिक को भगवान श्री गणेश और माँ लक्ष्मी जी का रूप माना जाता है। स्वास्तिक चार भुजाओं से बनी हुई एक विशेष तरह की आकृति है। आमतौर पर किसी जगह की ऊर्जा को बढ़ाने या घटाने या संतुलित करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसका गलत प्रयोग आपको मुश्किल में डाल सकता है और सही प्रयोग आपको जीवन की तमाम समस्याओं से निकाल सकता है। लाल और नीले रंग का स्वास्तिक विशेष प्रभावशाली माना जाता है। घर के मुख्य द्वार के दोनों तरफ लाल स्वास्तिक लगाने से घर के वास्तु और दिशा दोष दूर होते हैं। घर के मुख्य द्वार के बीचों बीच नीले रंग से स्वास्तिक बनाने से घर के लोगों का स्वास्थ्य ठीक रहता है।
Vastushastra के अनुसार स्वास्तिक लगाने से सौभाग्य और समृद्धि में वृद्धि होती है। घर या दुकान या ऑफिस के प्रवेश द्वार पर शुभ लाभ का चिन्ह भी बनाया जाता है। इससे रोग शोक में कमी आती है और सुख और समृद्धि में इजाफा होता है। माना जाता है जिस घर के मुख्य द्वार पर स्वास्तिक का चिन्ह होता है उस घर में माँ लक्ष्मी जी प्रवेश करती हैं। इसलिए नए साल के पहले दिन माँ लक्ष्मी जी को अपने घर आमंत्रित करने के लिए घर के मुख्य द्वार पर स्वास्तिक का चिन्ह अवश्य ही बनाएं। दोस्तों, पांचवी चीज है बंधनवार। किसी भी मंगल कार्य या उत्सव के पूर्व मुख्य द्वार पर बंधनवार लगाया जाता है। यूं तो तमाम तरह के बंधनवार प्रयोग किए जाते हैं, पर आम के पत्तों का बंधनवार सबसे अच्छा माना जाता है। आम के पत्तों में सुख को आकर्षित करने की क्षमता होती है। इसके पत्तों की विशेष सुगंध से मन की चिंता भी दूर होती है। इसलिए इसके पत्तों से बना बंधनवार घर के मुख्य द्वार पर लगाते हैं। दोस्तों, नए साल के पहले दिन घर के मुख्य द्वार पर बंधनवार लगाने से घर की नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। घर में साल भर समृद्धि बनी रहती है। माँ लक्ष्मी जी का घर में वास होता है। दोस्तों, आखिरी और सबसे सस्ती और सुलभ चीज है नमक। नमक हम सभी के घर में होता है। नमक में नकारात्मक ऊर्जा को अपने अंदर खींचने की शक्ति निहित होती है। नए साल के पहले दिन आप थोड़ा सा साबुत नमक या डली वाला नमक लें और इस नमक को लाल कपड़े में बांधकर अपने मेन गेट पर बांध दें या अपने घर के मुख्य द्वार के ऊपर बीचों बीच लटका दें। ऐसा करने से घर में नकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश नहीं हो पाएगा और किसी की बुरी नज़र भी आपके घर में नहीं लगेगी। नकारात्मक ऊर्जा की वजह से ही घर में अशांति और कलह का माहौल रहता है। नकारात्मक ऊर्जा की वजह से ही घर में गरीबी आती है। घर के मुख्य द्वार पर नमक लटकाने से घर में से नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाएगी और जिस घर में नकारात्मक ऊर्जा नहीं होती, लड़ाई झगड़े नहीं होते, उस घर में माँ लक्ष्मी का वास होता है। और जहाँ धन की देवी माँ लक्ष्मी का वास होता है उस घर में धन धान्य की कभी कोई कमी नहीं रहती। घर के मुख्य द्वार पर नमक लटकाने से पूरे साल भर घर में पैसों की कोई कमी नहीं रहेगी। दोस्तों, नए साल की शुभ शुरुआत करने के लिए और पूरे साल को सुखमय और खुशहाल बनाने के लिए माँ लक्ष्मी जी को अपने घर आमंत्रित करने के लिए नए साल के पहले दिन इनमें से कोई भी एक वस्तु आप अपने घर के मुख्य द्वार पर अवश्य ही लगाएं। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.